नमस्कार दोस्तों, Manoj Cyber Cafe के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, हरियाणा से जुड़े जितने भी साथी हैं जो बेरोज़गार हैं, जो बारहवीं पास कर चुके हैं, दसवीं बारहवीं पास कर चुके हैं, ग्रेजुएशन पास पास कर चुके हैं, तो उन सभी का एम्प्लॉयमेंट में नाम दर्ज होता है बेरोज़गारी भत्ते के लिए। तो ज़रूरी नहीं है कि आप बेरोज़गारी भत्ते के लिए रजिस्ट्रेशन करवाते हैं, ये रजिस्ट्रेशन जो है आपका ज़रूरी होना चाहिए। जो हरियाणा की जो वेबसाइट है जहाँ पे दिखाया जाता है कि भाई ये एम्प्लॉई नहीं है, इसको कहीं रोज़गार नहीं मिला हुआ है, इन फ्यूचर कोई वैकेंसी निकलती है तो बोलते हैं कि इसका नाम है बेरोज़गारी भत्ते में नाम दर्ज होना चाहिए एम्प्लॉयमेंट डिपार्टमेंट में, तभी वो रजिस्ट्रेशन नंबर आप डालोगे तो उस वैकेंसी के लिए आप अप्लाई कर पाओगे। तो दोस्तों, इस फार्म को भरने के लिए क्या डॉक्यूमेंट लगते हैं, सभी साथी इसमें अप्लाई कर सकते हैं, रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इस फार्म को भरने के लिए क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे उससे पहले मैं आपको बता दूं बेरोज़गारी भत्ते में कितने पैसे मिलते हैं। जो आप अगर इसका आ, स्कीम के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको पैसे कितने मिलते हैं। ये पैसे हैं जो पर मंथ दिए जाते हैं। पहले ये दसवीं पास को दिए जाते थे, लेकिन अब जो है इसका टेंथ का बेस है जो ख़त्म कर दिया गया है और ट्वेल्थ बेस पे आपको नौ सौ रुपये पर मंथ यहाँ पे दिए जाते हैं। जो ट्वेल्थ पास है उसको नौ सौ रुपये पर मंथ दिए जाते हैं, जो ग्रेजुएशन पास है उसको पंद्रह सौ रुपये दिए जाते हैं और जो पोस्ट ग्रेजुएशन जिसकी क्लियर है उसको तीन हज़ार रुपये यहाँ पे दिए जाते हैं। ये कोई फेक न्यूज़ नहीं है दोस्तों। काफ़ी सारे साथी कहते हैं कि इसमें पैसे नहीं मिलते हैं, ये है वो ऐसे वैसे, तो सभी को पैसे मिलते हैं। थोड़ा पेशेंस रखना पड़ता है, फॉर्म अपना कंप्लीट बिल्कुल अच्छे तरीके से भरना होता है, तभी आपको इसमें कोई बेनिफिट मिलता है। यदि आप फॉर्म भर के आप छोड़ दोगे, आप सोचोगे आपके खाते में अपने आप पैसे आ जाएंगे, तो ऐसा कुछ नहीं होता। आपको रेगुलर उसको चेक करना होता है। कई बार उसमें अमेंडमेंट आ जाती है कि आपको इसमें कुछ अपडेट करना है और आप उसको अपडेट नहीं करते तो आपका भत्ता रुका रहता है। तो मैं सभी से रिक्वेस्ट करूंगा, ये फॉर्म कैसे भरा जाता है ये मैं आगे बता दूंगा, कभी दूसरी वीडियो में आपको बता दूंगा। तो इस वीडियो में आपको बस बताने वाला हूं कि इस पर फॉर्म को भरने के लिए डॉक्यूमेंट क्या लगते हैं। जो आप बेरोज़गारी भत्ते में रजिस्ट्रेशन करेंगे उसके लिए डॉक्यूमेंट क्या लगते हैं। तो मैंने आपको यहाँ पे बता दिया कितने पैसे आपको मिलते हैं पर मंथ। जो वेबसाइट है ऑफिशियल वेबसाइट है, ये वेबसाइट पे आप कभी भी अपना फॉर्म है जो भर सकते हैं। H R E X dot G O V dot in ये वेबसाइट है। इसमें जो आप फॉर्म भरते हैं इसमें सबसे पहले आपकी फैमिली आईडी आपको देनी होती है। फैमिली आईडी अभी इसमें लागू कर दी गई है, फैमिली आईडी आपको इसमें देनी ज़रूरी है। उसके बाद आपका इसमें आधार कार्ड लगेगा। आपकी जो मार्कशीट हैं दसवीं, बारहवीं, ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन जो भी है आपकी सभी मार्कशीट इसमें लगती हैं। मार्कशीट के साथ आपका पासपोर्ट फ़ोटो ठीक है, पासपोर्ट फ़ोटो, ये सभी डॉक्यूमेंट लग के आपका इसमें सिर्फ रजिस्ट्रेशन होगा। ये आप सिर्फ रजिस्ट्रेशन हो रहा है यहाँ पे, रजिस्ट्रेशन के लिए वेबसाइट मैंने बताई है। बेरोज़गारी भत्ता आपको लेना है, कब लेना है उसके लिए फॉर्म अलग से भरे जाते हैं। यहाँ पे आप सिर्फ रजिस्ट्रेशन करेंगे इस वेबसाइट पे अपना अकाउंट क्रिएट करके, इसमें आप सिर्फ रजिस्ट्रेशन करेंगे। रजिस्ट्रेशन के बाद हर हर साल में नवंबर के माह में इसके फॉर्म भरे जाते हैं बेरोज़गारी भत्ता लेने के लिए। और इसके साथ साथ दोस्तों मैं आपको बता दूं, बेरोज़गारी भत्ता सिर्फ उनको मिलता है जिन्होंने ओपन से अपनी जो है अपनी जो क्वालिफिकेशन है जो ओपन से क्लियर कर रखी है। जो रेगुलर के स्टूडेंट है, जो रेगुलर वाले हैं, उनको सक्षम योजना में फॉर्म भरना होता है, ठीक है। जिन्होंने ट्वेल्थ पास कर रखी है वो भी सक्षम योजना का फॉर्म भर सकते हैं रेगुलर बेसिस पे जिन्होंने कर रखी है। और जो ओपन से अपनी क्वालिफिकेशन कंप्लीट कर चुके हैं वो एम्प्लॉयमेंट रजिस्ट्रेशन की इस वेबसाइट पे रजिस्ट्रेशन करेंगे और उसके बाद उनको बेरोज़गारी भत्ता मिलना स्टार्ट होता है। वो सक्षम योजना के पात्र नहीं होते हैं। तो दोस्तों ऐसी और भी अधिक लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको अपने जो व्हाट्सएप ग्रुप है और जो मेरा टेलीग्राम चैनल का जो ग्रुप है मैं आपको वहाँ पे लिंक दे दूँगा, आप उसमें मेरे साथ जुड़ सकते हैं। कोई भी इन्फॉर्मेशन होगी आप वहाँ पे ले सकते हैं, सभी जानकारी मैं आपको ग्रुप में देता रहूँगा और कोशिश करूँगा आपको समय समय पर इसकी वीडियो के थ्रू पूरी जानकारी देता रहूँ। तो दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और साथियों के साथ शेयर ज़रूर करना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।